हेलो एवरीवन, अंडे तो आप रोज़ ही खाते होंगे, लेकिन ये अंडा तवा मसाला एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो इसके लिए देख लेते हैं हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, दो छोटे टोमेटो लिए हैं, कड़ी पत्ता लिया है, दो हरी मिर्ची ली है, तीखी लाल मिर्ची का पाउडर एक टीस्पून लिया है, धनिया पाउडर एक टीस्पून लिया है, अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है एक चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर वन फोर्थ टीस्पून, एक बड़ी चम्मच जितना कश्मीरी चिली पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला। यहाँ पे मैंने अंडों को बॉईल करके रखा है, इन्हें हम छील लेंगे। हम प्याज कट कर लेते हैं, टोमेटो को भी मैंने कट कर लिया है, कड़ी पत्ता और हरी मिर्च को भी मैं बारीक बारीक कट कर लूँगी। और यहाँ पे अंडों को मैंने छील लिया है, बीच में से इस तरह से कट कर देंगे। यहाँ पे एक पैन में एक छोटे चम्मच तेल गरम किया है, उसमें तीखी लाल मिर्ची का पाउडर, कश्मीरी चिल्ली पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक डालकर अच्छे से मसाले को मिक्स कर लेंगे और हमारे अंडों को उस पर रखकर हम शैलो फ्राई कर लेंगे। अंडों को हम दोनों साइड से सेक लेंगे। यहाँ पे एक तवे में मैंने तेल गरम करने रखा है। अब मैं उसमें प्याज और हरी मिर्ची डाल रही हूँ। इन दोनों को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। कड़ी पत्ता डालेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे और दूसरी साइड हम अंडों को शैलो फ्राई कर रहे हैं। इस तरह से बीच बीच में पलटी कर कर शैलो फ्राई करना है। अब हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रहे हैं। अदरक लहसुन के पेस्ट में हम थोड़ा सा पानी डालकर ऐड करेंगे ताकि वो जले ना और अच्छे से पके। अब हम इसमें टोमेटो ऐड कर देंगे और हमारे बचे हुए सारे मसाले हम ऐड कर लेंगे। धनिया पाउडर, तीखी लाल मिर्ची का पाउडर, कश्मीरी चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला और नमक डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डालकर हम मसालों को भून लेंगे। पानी डालने से हमारे मसाले जलेंगे नहीं, अच्छे से वो पक जाएंगे। इस तरह से हमें कंटिन्यू इसे हिलाते हुए पका लेना है और अब हम इसे ढककर दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। अब दो से तीन मिनट बाद हमारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं और हमारा टोमेटो भी अच्छे से पक चुका है। अब हम इसे चम्मच की मदद से थोड़ा सा पानी डालकर मैश करेंगे ताकि हमारा अंडा मसाला का मसाला थोड़ा ग्रेवी जैसा हो जाए।
आप देख सकते हो कितने अच्छे से पका है, इसका कलर भी कितना अच्छा आया है, बिल्कुल स्ट्रीट जैसा लग रहा है। हमारा मसाला थोड़ा गाढ़ा है, इसीलिए इसमें मैंने गुनगुना पानी डाला है और ग्रेवी को थोड़ा सा पतला कर लिया है। अब हमारा anda masala का मसाला एकदम अच्छे से बनकर तैयार है। अब उसके ऊपर हरा धनिया डालकर मिक्स कर लेंगे। इस anda tawa masala का असली मज़ा तवे पर बनाओगे तो ही आएगा। अगर आपके पास ऐसा लोखंड का तवा नहीं है तो आप जो रोटी या चपाती बनाते हो उस तवे का भी यूज़ कर सकते हो, उस पर भी ये tawa masala बहुत ही अच्छा बनेगा। इस तरह से हम सभी अंडों को रख देंगे और ऊपर से हल्का सा धनिया डाल देंगे। ये anda tawa masala बहुत ही टेस्टी बनता है, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। और अगर आप चाहते हो कि मैं आपकी कोई चॉइस की कोई रेसिपी शेयर करूँ तो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मैं आपको यहाँ पे ऊपर Pavbhaji recipe की लिंक दे रही हूँ। 20 मिनट में आप बाज़ार से भी अच्छी और बिना फूड कलर के पाव भाजी आसानी से घर पर बना सकते हो। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you for watching.